हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपकी एलआईसी पॉलिसी में ई नैच का रजिस्ट्रेशन हो चुका है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम केवल यही जानेंगे कि आपकी पॉलिसी में नैच रजिस्टर्ड हो चुका है या नहीं हुआ है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि एलआईसी पॉलिसी में ई नैच को कैसे रजिस्टर करना है तो उसकी वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप अपनी ई नैच का स्टेटस जानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक Website ओपन करनी होगी जो कि है L I C India dot in. यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अदर ऑनलाइन सर्विसेज का। यहाँ पर अगर आप आगे देखते हैं तो इसमें आपको एक ऑप्शन दिया हुआ है ऑनलाइन ई नैच और ई मैंडेट का। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इस पेज पर नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा inquiry of e NACH mandate status. तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है जहां पर लिखा है ऑनलाइन नैच रजिस्ट्रेशन स्टेटस। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो उसके बाद आपको अपनी पॉलिसी की डिटेल्स यहाँ पर एंटर करनी होगी, जैसे कि आपकी पॉलिसी नंबर क्या है, आपकी पॉलिसी का इंस्टॉलमेंट प्रीमियम कितना है, वो भी विदाउट टैक्स। विदाउट टैक्स आपकी पॉलिसी का प्रीमियम कितना है वो आप अपनी पॉलिसी के किसी प्रीमियम रिसिप्ट पर देख सकते हैं। उसके बाद जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी है और ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो मैंने यहाँ पर ये डिटेल्स एंटर कर दी है। उसके बाद आपको क्लिक करना है चेक स्टेटस पर। जैसे ही आप चेक स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी पॉलिसी में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी आपको देखने को मिल जाएगा। तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। ये ओटीपी एंटर करने के बाद आपको इसे सबमिट करना है। जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आप स्टेटस देख पाएंगे कि कब कब आपका जो LIC ENACH है वो रिजेक्ट हुआ है और कब आपके नैच का रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो ई नैच है वो दो बार पहले रिजेक्ट हुआ है या बैंक की तरफ से अप्रूव नहीं किया गया है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं लिखा हुआ है नॉट अप्रूव्ड बाय बैंक। इसी तरह से दूसरी बार भी लिखा हुआ है कि नॉट अप्रूव्ड बाय बैंक। उसके बाद अगर यहाँ पर आप तीसरी बार देखते हैं तो जो हमारा e nach registration है वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहाँ पर आपको स्टेटस में सक्सेस लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि कौन से बैंक से आपने ई नैच को रजिस्टर किया हुआ है और आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है उसके लास्ट फोर डिजिट भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप जान पाएंगे कि आपकी पॉलिसी में ई नैच रजिस्टर्ड हुआ है या नहीं हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस तरह की और भी वीडियोस अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूँ आप सभी को एक नई और एक्साइटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी को good bye and take care.